क्या बोला रे? जॉर्जी दादा से पैसे उठा।
लोहे का ये खिलौना जो सिर्फ मौत की बोली बोलता है, मेरा इशारा पाते ही ये कोहराम मचा देगा।
दोस्तों, आज बात करते हैं Bollywood के मशहूर फाइटर, स्टंटमैन और फाइट कंपोजिटर Gurbachan Singh की। गुरदासपुर पंजाब में जन्मे Gurbachan Singh जी बचपन से पहलवानी के साथ फिल्मों के भी शौकीन थे। सिनेमा में अभिनय और एक स्टंटमैन के रूप में अपने फिल्मी करियर शुरू करने से पहले Gurbachan Singh 70 के दशक में अपने होम टाउन पंजाब स्थित गुरदासपुर में एक प्रसिद्ध पहलवान या रेसलर थे। अपने समय के मशहूर रेसलर रंधवा सिंह और सौदागर सिंह जैसे कई नामचीन रेसलर से इन्होंने रिंग में फाइट की। उनकी एक और फाइट जो टाइगर जीत सिंह के साथ हुई थी वो उन दिनों काफ़ी मशहूर हुई थी, क्योंकि टाइगर जीत सिंह उन दिनों प्रो रेसलिंग या डब्ल्यू डब्ल्यू ई में फाइट किया करते थे। लेकिन फिर इन्हें लगा कि इस काम में पैसे अच्छे नहीं हैं, तो Gurbachan जी फिल्मों में जाने का मन बनाया और अपने पिताजी से आज्ञा मांगी। पिताजी सब सुनकर अपने बेटे को बोले कि जैसे तुम्हारी इच्छा वैसे ही तुम कर सकते हो।
ये जो पिंजरा है ना, जब भी तेरे जैसा नया पंछी इसमें आता है ऐसे ही फड़फड़ाता है।
दरअसल Gurbachan Singh जी के पिताजी तहसीलदार के नौकरी करते थे और उनका गुरदासपुर रेलवे स्टेशन पर काम करने वाले एक व्यक्ति से पुराना रिश्ता था जो सुपरस्टार Dharmendra साहब की छोटे भाई अजीत सिंह देओल के अच्छे दोस्त थे। गुरदासपुर के रहने वाले Gurbachan के परिवार का मशहूर पहलवान dara singh और निर्देशक राज खोसला जी के परिवार के साथ भी अच्छा संपर्क था।
ज्यादा टाइट टाइट की तो देख ले जो डंडा, तेरी खाल में बारूद भर के पलीता लगा दूंगा। और तुम कर भी कह सकते हो रिश्वतखोर कुत्ते।
देवानंद साहब भी गुरदासपुर के ही थे, तो देव साहब के परिवार से भी इनके पिताजी के अच्छे संबंध थे। उन्होंने Gurbachan को एक चिट्ठी लिख दी और बंबई जाकर धर्म जी से मिलने को कहा। Gurbachan जी ये चिट्ठी लेकर मुंबई आ गए। मुंबई पहुंचने के बाद उन्होंने अपना सूटकेस और सामान dara singh जी के गैरेज में रख दिया। बाद में Gurbachan जी ने पहले dara singh जी से ही फिल्म लाइन में आने में उनके मदद करने का रिक्वेस्ट किए थे, मगर dara singh जी ने उन्हें निराश किया और उन्हें बताया कि फिल्म लाइन एक बेहद कठिन जगह है और उन्हें पूर्णकालीन पेशेवर पहलवान या प्रोफेशनल रेसलर ही बने रहना चाहिए। Gurbachan ने तब dara singh जी से कहा कि वो अभिनय ही करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें यकीन नहीं है कि वो एक रेसलर या पहलवान के रूप में इन फ्यूचर कोई पैसा कमा सकते हैं या नहीं।
दाम उसी चीज के लगते हैं जो कीमती होती है। तेरा क्या लगेगा? उसका तो बाप था जो उसे छुड़ा कर ले गया। तेरा भी कोई आगे पीछे है या कचरे के ढेर से निकला था हरामी?
और इसके बाद गुरुबचन सीधे धर्म जी के घर पहुंच गए और जब यहां पहुंचकर गुरुबचन जी ने धर्म जी के स्टारडम को देखा तो उन्हें झिझक हो रही थी कि हर किसी को मना कर देने वाला धर्म साहब का चौकीदार क्या उन्हें अंदर जाने देगा। फिर उन्होंने झिझकते हुए चौकीदार को अपना मकसद बताया तो चौकीदार ने अंदर जाकर धर्म साहब को बताया। फिर धर्म जी ने उन्हें अंदर बुलाया और गुरुबचन जी का स्वागत किया। खान पान के बाद धर्म साहब ने गुरुबचन जी से कहा कि देखो गुरुबचन, तुम अभी नए हो तो तुरंत तुम्हें इंडस्ट्री में बतौर एक्टर काम मिलना मुश्किल है, मगर तुम्हारा फिजिक यानी कि शरीर जैसा है, तुम्हें बॉडी डबल या स्टंटमैन का काम मिल सकता है जो तुरंत मिल सकता है। शुरू में तुम ये कर लो, बाद में एक्टिंग का भी कुछ ज़रूर करेंगे। गुरुबचन जी के हामी भरने के बाद धर्म जी उन्हें आसरा दिया। गुरुबचन जी Dharmendra साहब के बॉडी डबल के तौर पर इंडस्ट्री में काम शुरू कर दिया। इन्हें एक्टिंग का मौका मिला सत्तर के दौर में आई फिल्म कच्चे धागे में, जिनमें इन्होंने एक डाकू की बेहद ही छोटी सी भूमिका निभाई थी।
मैं फूक के रख दूंगा सबको। फड़फड़ा और पंख मार। <laughs> ये जो पिंजरा है ना, जब भी तेरे जैसा नया पंछी इसमें आता है ऐसे ही फड़फड़ाता है।
इसके बाद से गुरुबचन ऐसे ही बेहद छोटे रोल और Dharmendra और मनोज कुमार जी के लिए बॉडी डबल का काम करते रहे। फिर धर्म जी ने इनकी मुलाकात फाइट कंपोजिटर वीरू देवगन जी से कराई। वहां से गुरुबचन जी वीरू देवगन के असिस्टेंट के तौर पर काम करने लगे। इनका काम था एक्शन सीक्वेंस में एक दो घुसे खाना और बतौर हीरो की बॉडी डबल उनका स्टंट करना। फिर 1977 में आई फिल्म इनकार में इन्हें पहली बार पब्लिक द्वारा नोटिस किया गया। फिल्म के गाने मुंगड़ा मुंगड़ा में सैंडो बनियान में बोतल हाथ में लिए वो पर्दे में दिखाई दिए। फिर amjad khan से फाइट करते हुए और फ्लाइंग किक मारते हुए लोगों ने इन्हें नोटिस किया और साथ-साथ पसंद भी किया। तभी से फिल्म में इनके फाइट सीन रखे जाने लगे। जैसे ये पहले हीरो के बहन को छेड़ते, फिर हीरो द्वारा मार खाते, या फिर बॉस के गुर्गे के रूप में फिल्म नटवर लाल में अमित जी के साथ फाइट सीन हो, या मिस्टर इंडिया के एक आंख वाले वो कैप्टन जोरो जिसे बच्चों बच्चों का प्यार भी मिला था।
उनके पत्नी का नाम गुरिंदर है। गुरुबचन जी के दो संतान हैं। उनके एक बेटे का नाम विक्रम है, जो वर्तमान में टाइम्स ऑफ इंडिया के ऑफिस पे एक उच्च पद पे आसीन है और उनके बेटी सोनिया नाहर फिलहाल कॉस्मस मेयर कंपनी की मार्केटिंग मैनेजर है, जिस कंपनी का मालिक केतन मेहता और दीपा मेहता है।
ऐसे ही। <laughs> बच्चों, तेरा पाला थानेदार Gurbachan Singh से पड़ा है। मैंने अमृतसर और गुरदासपुर के बड़े बड़े थाने चलाए हैं। ऐसी एफआईआर लिखूंगा।
राज एन सिप्पी द्वारा निर्मित फिल्म इनकार में amjad khan के साथ एक ज़बरदस्त फाइट सीन Gurbachan Singh को Bollywood में लाइमलाइट में ला दिया था। गुरबचन के अभिनय करियर में amjad khan की भूमिका बहुत अहम है। amjad ने हमेशा गुरबचन को Bollywood में करियर बनाने के लिए प्रोत्साहित किया। गुरबचन ने amjad khan द्वारा प्रोड्यूस किए गए दो फिल्म चोर पुलिस और अमीर आदमी गरीब आदमी में महत्वपूर्ण नेगेटिव रोल प्ले किए। इसके अलावा गुरबचन अभिनीत अभी तो मैं जवान हूँ और भोजपुरी फिल्म गोदाना दो और उल्लेखनीय फिल्म है जो कि amjad khan द्वारा निर्देशित की गई थी। गुरबचन जी ने Bollywood के अलावा कई सारे पंजाबी फिल्मों में भी अभिनय किया और पंजाबी फिल्मों में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए उन्हें पंजाब सरकार द्वारा सम्मानित भी किया गया। अमिताभ बच्चन, Dharmendra, मिथुन चक्रवर्ती, गोविंदा, संजय दत्त, सुनील शेट्टी, अक्षय कुमार जैसे कई सारे हीरो से फिल्मों में पंगे लेने वाले Gurbachan Singh फिलहाल फिल्मों से दूर है। इनकी आखिरी फिल्म यमला पगला दीवाना टू थी। करीब करीब 250 से भी ज़्यादा फिल्मों में साइड विलेन बने Gurbachan Singh ने ढेरों ऐसे स्टंट किए हैं जिनकी तारीफ तो बड़े बड़े स्टार ने उठाई है, पर कभी उन्हें हीरो के रोल नहीं मिला, ना ही बड़े पावरफुल मेन विलेन के। लेकिन अपने किए काम से इन्होंने लोगों के दिल में जगह ज़रूर बनाई। जब तक Bollywood फिल्म इंडस्ट्री के अस्तित्व रहेगा तब तक Bollywood इंडस्ट्री को समृद्ध करने वाले Gurbachan Singh जैसे कलाकार का नाम भी अमर रहेगा।